है आप सभी का जेटीवी इंडिया न्यूज पर। निकाय चुनाव में एक बार फिर सरगर्मियां तेज हो गई है। राजनीतिक जो दल हैं वो भी अपने अपने प्रत्याशियों के तलाश में जुटे हुए हैं। तो हमारे साथ Samajwadi party की संभावित उम्मीदवार rampur Maniharan नगर पंचायत से, क्योंकि rampur Maniharan नगर पंचायत के बारे में हम आपको बता दें, पूर्व में यह एससी वर्ग की महिला के लिए आरक्षित थी, तो शकुंतला देवी यहाँ से अध्यक्ष बनी थी। इस बार फिर नए आरक्षण में जो सुप्रीम कोर्ट के बाद आरक्षण आदेश के बाद आरक्षण लागू किया गया है, उसमें भी यह एससी वर्ग की महिला के लिए ही आरक्षित रखी गई है। तो सुदेशना सिंह जी Samajwadi party की संभावित उम्मीदवार के रूप में इन्हें देखा जा रहा है। तो इनसे जानकारी हासिल करेंगे कि किस तरह से इनकी तैयारियां हैं। सबसे पहले तो स्वागत है मैम आपका।
जी, धन्यवाद।
किस तरह की तैयारियां चल रही हैं, क्योंकि आरक्षण में फेरबदल किया गया तो आप एक बार फिर चुनावी मैदान में जो नए नए उम्मीदवार हैं वो आने लगे हैं आरक्षण के हिसाब से, तो किस तरह की तैयारियां आपकी नगर पंचायत में है?
जी। जी, तैयारियां तो बहुत अच्छी चल रही है और रामपुर की जनता चाहती है कि मैं चुनाव लड़ूं और पिछली बार भी मैं चुनाव लड़ने की कोशिश कर रही थी तो मेरा टिकट नहीं हुआ था, तो फिर मैंने दूसरे कैंडिडेट को जिताया था। जी।
यानी जो वर्तमान चेयरमैन, यानी पूर्व में जो चेयरमैन थी शकुंतला देवी जी, उनके समर्थन आपने किया था,
जी, जी। जी। हाँ जी, हाँ जी, और जिताया भी था पूरी मजबूती के साथ। हमारी टीम ने बहुत अच्छा काम किया था और अब जनता, रामपुर की जनता बदलाव चाहती है, आ, मतलब अच्छा काम नहीं या कुछ भी।
यानी जो पूर्व की चेयरमैन है उसके कार्यों को लेकर कहीं ना कहीं जनता में नाराजगी है, इसलिए बदलाव चाहते हैं,
जी, जी। हाँ जी, हाँ जी, जी, जी। जी, और मैं भी चाहती हूँ कि अब जनता की बात सुनी जाए और अपना काम पूरी मजबूती के साथ करूँ और जनता का पूर्ण वो है समर्थन।
यानी समर्थन आपको है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। जी।
जो पाँच साल का कार्यकाल रहा उसमें किस तरह का विकास कार्य rampur Maniharan नगर पंचायत में हुए?
जी, बस ये तो जनता ही देखो, जनता के बीच जाके मालूम होगा और जनता तय करेगी इस चीज़ का।
यानी उनके जो पाँच साल का कार्यकाल है उसका जो नतीजा है वो जनता बताएगी चुनाव में।
हाँ जी, जी, जी।
तो मुकाबला किससे मानती हैं आप?
जी, भाजपा से।
मुकाबला भारतीय जनता पार्टी से है, तो लड़ाई मजबूत रहेगी आपकी, किस तरह क्या रहेगा आपका?
जी, हाँ जी, हाँ जी। जी, लड़ाई पूरी मजबूत रहेगी। जी, जी। और पा, पार्टी पूरी मजबूती के साथ लड़ा रही चुनाव और जनता का पूरा साथ मिलेगा और जनता परिवर्तन चाहती है रामपुर की।
लोगों से मिले आप, क्या मांग है लोगों की,
जी। जी, बस लोग तो यही चाहते हैं कि बिजली, पानी, जो भी नगर का विकास हो।
यानी नगर का विकास हो।
जी, साफ सफाई, बदलाव चाहती है। जी, जी।
तो हमारे साथ rampur Maniharan नगर पंचायत की संभावित उम्मीदवार सुदेशना सिंह जी थी। Samajwadi party से इनका नाम चर्चाओं में है, हो सकता है Samajwadi party जल्दी इन्हें यहाँ से प्रत्याशी घोषित कर दे। इनका कहना है कि जो पूर्व में चेयरमैन थी उनको भी इन्होंने समर्थन देकर चुनाव लड़वाया, लेकिन जनता की उम्मीदों पर वह खरा नहीं उतरी, जिसके चलते इन्हें चुनाव मैदान में आना पड़ा। हमारे चैनल से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, धन्यवाद।